अगर आपको अपने शरीर में ये तीन लक्षण दिखाई दें तो यकीन मानिए आपको सावधान होने की ज़रूरत है और ये तीन लक्षण ही आपको बताएंगे कि आप कितने हेल्दी हैं। उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको बेहद पसंद आएगी। जानकारी अच्छी लगे तो मुझे अप्रिशिएट करने के लिए आज के इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, welcome back. मैं आपकी होस्ट दोस्त मधु, एक सर्टिफाइड डाइटिशियन और एक नेचुरोपैथ। अक्सर हमारे शरीर में दिखने वाले कुछ लक्षण ऐसे होते हैं जिनसे हम ये पता कर सकते हैं कि हम कितने हेल्दी हैं। तो आज ऐसे ही तीन लक्षण मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहला लक्षण है, अगर पिछले कुछ समय से जब आप सुबह सोकर के उठते हैं और उस समय पर आपकी आंखें काफ़ी सूजी हुई रहती हैं या फेस पर बहुत ज़्यादा स्वेलिंग रहती है या अचानक से ऐसा हो गया है कि हर समय आपका फेस और आंखें सूजी रहती हैं, पैरों में स्वेलिंग है, तो यकीन मानिए ये एक अच्छा लक्षण नहीं है। ये आपके फैटी लीवर को दर्शाता है या लीवर के इन्फेक्शन को दर्शाता है। तो अगर आपको इस तरह की समस्या पिछले कुछ समय से है तो तुरंत आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि शरीर पर स्वेलिंग आने का सीधा सीधा मतलब आपके लीवर के साथ होता है या फिर आपकी किडनी के साथ होता है। अगर आपके लीवर में सूजन आ गई है, इन्फेक्शन है या फैटी लीवर की प्रॉब्लम आपको हुई है, तो ऐसे में अक्सर आपकी आंखों पर, फेस पर और आपके पैरों पर सूजन आने लगती है। इसमें कोई दर्द तो नहीं होता, लेकिन फ्लफीनेस बहुत ज़्यादा आ जाती है बॉडी के अंदर। इसके अलावा आपको बहुत भारीपन शरीर में महसूस होने लगता है, आलस्य आता है और काम करने का मन नहीं करता। तो अगर ऐसी समस्याएं आपके साथ हो रही हैं तो आपको डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। दूसरा लक्षण है, अगर आपको बहुत लंबे समय से शरीर के किसी खास हिस्से में बार बार दाने होते रहते हैं और दाने ऐसे हैं कि अगर आप कोई भी लोशन या कोई क्रीम लगाते हैं तो ठीक हो जाते हैं, पर कुछ समय के बाद वो फिर से आ जाते हैं। और ये जो है कोई ख़ास किसी तरह के आप कह सकते हैं बड़े बड़े फोड़े नहीं हैं, छोटे छोटे से दाने हैं और लाली लेकर के आते हैं। तो इस तरह के जो दाने हैं शरीर के किसी भी हिस्से पर हों, ये भी आपके लीवर के इन्फेक्शन को दर्शाते हैं। इसके अलावा ये ये भी दर्शाते हैं कि आपका खून खराब हो रहा है। तो अगर आपको इस तरह की कोई समस्या है और लंबे समय से है तो ऐसे में आपको अपने लीवर की और ब्लड की जांच कराने की ज़रूरत है, क्योंकि कई बार लीवर में होने वाला जो इन्फेक्शन है वो भी शरीर में इन्फेक्शंस लेकर के आता है। दूसरा, अगर ब्लड में इन्फेक्शन है तब भी शरीर में इन्फेक्शंस होते हैं। तो इन दोनों ही कंडीशंस में आपके शरीर पर दाने निकलना, खुजली होना, दांत खाज होना, ये बहुत ही आम समस्या होती है। तो अगर आपको इस तरह की कोई समस्या है तो आप इसे स्किन प्रॉब्लम ना समझ करके अंदर से बॉडी का कोई ना कोई ऑर्गन डिस्टर्ब है, ये कारण समझ करके आपको डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए। जानकारी अच्छी लगी हो तो सबके साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब हम बात करेंगे तीसरे लक्षण की। पिछले कुछ समय से आपकी चिन के एरिया में लिप्स के आसपास आपको बहुत कालापन महसूस हो रहा है या लिप्स बहुत काले पड़ गए हैं, तो ये भी कई बार आपके लीवर में इन्फेक्शन और किडनी में इन्फेक्शन के को ही दर्शाता है, क्योंकि ओवरऑल आपका फेस बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन पिछले कुछ समय से अगर आपके लिप्स काले पड़ गए हैं तो ये आपके शरीर के अंदर ब्लड में होने वाली खराबी को दर्शाता है या फिर आपके लीवर के इन्फेक्शन को दर्शाता है। तो अगर आपके साथ भी ऐसी कोई समस्या हो रही है तो ऐसे में आपको ज़रूर अपने लीवर का टेस्ट कराना चाहिए।
अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके शरीर में कहीं पर भी आपको कोई दर्द या सूजन की दिक्कत है और आपका वज़न जो है बहुत तेज़ी से या तो कम हुआ है या बहुत तेज़ी से अचानक से बढ़ गया है, तो ये भी आपके शरीर में होने वाले इन्फेक्शंस को ही दर्शाता है। या फिर आपको भूख लगनी बहुत कम हो गई है या अचानक से आपको बहुत ज़्यादा क्रेविंग होने लगी है, तो ये सारी जो दिक्कतें होती हैं ये बेसिकली आपके लीवर से ही रिलेटेड हैं। तो अगर आपको इस तरह की कोई समस्या देखने के लिए मिल रही है और वो लंबे समय से है तो तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कीजिएगा। ये लक्षण ही आपको बताते हैं कि आपका लीवर, आपकी किडनी हेल्दी है या नहीं। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो इसे और लोगों के साथ भी शेयर कीजिएगा। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना बेहद ख्याल रखिए और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy. Bye bye.